सिविल सेवा परीक्षा की जब भी बात होती है तो बिहार का नाम अपने आप सामने आ जाता है। माना जाता है कि बिहार के युवा ही सबसे अधिक संख्या में सिविल सेवा की तैयारी करते हैं। हर साल बिहार के कई परीक्षार्थी इस परीक्षा में बाजी भी मारते हैं। आज हम आपको बिहार के एक ऐसे गांव के बारे में बताने जा रहे हैं जहां के सात लोग IAS अधिकारी हैं। यह गांव बिहार के पिछड़े जिले के रूप में अपनी पहचान रखने वाले शिवहर का कमरौली गांव है। इस गांव की आबादी बत्तीस सौ के आसपास है। दूसरे गांवों की तरह यह भी आम है, लेकिन इस गांव पर सरस्वती की विशेष कृपा हो जाने से यह अलग हो जाता है। गांव के सात लोग दीपक कुमार, अपूर्व वर्मा, लक्ष्मेश्वर प्रसाद, सियाराम प्रसाद सिन्हा, अरुण कुमार वर्मा, चंचल कुमार प्रशासनिक सेवा में हैं। गांव के ही रणधीर कुमार वर्मा इसरो में वैज्ञानिक के रूप में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। IAS कैडर का हर दसवां आदमी बिहार का है। केंद्र सरकार के हर आठवें सचिव बिहार कैडर के हैं। रोटी, कपड़ा और मकान के अलावा सेहत के महकमे में भी बिहार कैडर के अफसर की धमक है। हाल ही में CM Nitish Kumar के मुख्य सचिव बनने वाले दीपक कुमार का ताल्लुक भी इसी गांव से है। दीपक कुमार के ऊंचे ओहदे पर आ जाने से गांव के लोगों की उम्मीदें उनसे काफी बढ़ गई हैं। ग्रामीणों के अनुसार गांव के विकास को लेकर दीपक कुमार काफी सजग रहते हैं। उनके प्रयास से गांव में कई विकास कार्यों को अंजाम दिया जा चुका है। दीपक कुमार के प्रयास से ही कमरौली गांव में खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का दौरा हो चुका है। आपको बता दें, गांव में आज भी दीपक कुमार का पुश्तैनी मकान स्थित है, जहां उनके परिजन रहते हैं। गांव के लोगों के अनुसार दीपक कुमार का अपने गांव से बेहद लगाव है और वे समय समय पर गांव और लोगों की खोज खबर लेते रहते हैं। बहरहाल इस छोटे से गांव के लोग आज अपनी प्रतिभा के बल पर देश और दुनिया में राज कर रहे हैं, जिसकी वजह से हर तरफ इस गांव की चर्चा होती है। लाइव सिटीज से रितेश शर्मा की रिपोर्ट।